SIM SWAPPING को लो SIM SWAPPING, किसी की भी SIM SWAPP करा लो भाईया, 10 रुपे, 10 रुपे, सुब्स मार्केट में SIM SWAPPING जो है, वो वायरस की तरह फैलरी है, जिसके अंदर आपके पास जो SIM card allotted है, आपको जो number allotted है, वो SIM बंद हो जाएगी, automatically swap हो जाएगी, उसका duplicate बना लिया जाएगा, क्लोन करके hacker के पास वही number की SIM alert हो जाएगी, तो वो hacker जो है, वो आपके bank detail के सारे OTP receive कर लेगा, तो घुमा फिरा के आपके account में जित्ता पैसा जमाएं, सब कुछ वो निकाल लेगा, कैसे, so hi guys, this is Zidhan, you're watching, say talk, guys, video अच्छा लगे तो channel subscribe तो करिए गई, और अब तो आप मेरे videos देखे, PTM cash कमा सकते हैं, जादा information के लिए ये video जरूर देखें, so guys, मैं आपको बताओ, इस SIM swapping से, आप कैसे बस सकते हैं, उसके बहले समझते, hacker जो है, वो SIM swapping करते कैसे हैं, आपको फसाते कैसे हैं, so guys, सबसे पहला तरीका है, SIM को swap करने का आप खुद, यानि कि आपको एक call आएग तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि Airtel Company की तरफ से इस area के अंदर अभी इस tower का maintenance चल रहा है, जिसकी वजह से आपको जो signals हैं, वो drop हो सकते हैं, तो ये confirmation call है, हम सारे customers को कर रहे हैं, बताने के लिए, कि अगर उनका signal drop होता है, तो उन सभी customers को जो है, वो 7 दिन के अंद सर प्लीज करवा दीजिए ताकि मुझे जाना तो ना पड़े, सिधान जी मैं आपके number के लिए एक unique code generate कर रहा हूँ, जो कि मैं आपको अभी बता रहा हूँ, ये code आपको आपके message box पे जाना है, type करना है, और इसको send करना है, one to one पे, सर जैसे जैसे आपने बताया, मैंने य SIM जो है, वो automatically upgrade कर दी जाएगी, अगर आपके SIM पे 6-8 घंटे के बीच में, network नहीं आता है, तो आप wait करिएगा 24-48 hours के लिए, ताकि आपकी SIM है पूरी तरह upgrade कर दी जाए, अगर आप चाहें, तो आपका phone भी 1-2 घंटे के लिए आप बंद कर सकते हैं, ताकि आपकी battery जो है, use ना हो, क्योंकि यहाँ पे network का पूरा काम चल रहा है, maintenance चल रहा है हमारे tower में, तो हो सकता है signal drop हो, आपके phone को थोड़ी सी hitting problem हो सकती है, तो आप चाहें, तो इस phone को अभी off कर सकते हैं, सिदान जी, ATL में अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुब हो, So guys, इस demo के अंदर, जो message भीजने की बात हो रही है, उस message के अंदर एक नई SIM का number भीजा गया है, जिससे automatically पुरानी SIM बंद हो जाएगी, और नई SIM अलॉट हो जाएगी, तो यह जो process है, यह तब ही काम करती ही, जब आपकी SIM जो है, वो आप upgrade करवाते हो, यानि आपके पस 2G की SIM है, या 3G की SIM है, तो उसको अगर आपको 4G में convert कराना है, तो उसमें document नहीं देना पड़ते है, आपको पुरानी SIM, जो आपकी बस पुरानी SIM है, उससे आपको जो आपकी नई SIM है, उसका number message करना है, इससे होगा यह कि जो आपको operator है, यानि Jio है, Airtel है, तो यह लोग आपक तरीकों से automatically आपका जो number है, नई SIM का, वो भेज दे, तो guys, जो दूसरा तरीका चल रहा है market में, SIM swapping का, वो है आपका ID proof, कैसे भी करके आपकी fake ID proof बना लेंगे, फिर आसपास के retail shop पे जाएंगे, बोलेंगे हमारा भया phone चोरी हो गया, phone जो है वो गुम गया, SIM गुम गई, कै कैसे भी करके पुराने SIM बंद करो, नई SIM हमको allot कर दो, तो यह जो है आपका नाम, number, यह सब इनको पता कैसे चलेगा, पता वहीं से चलेगा, जो छोटी-छोटी URL आते हैं, यह 20 लोगों को WhatsApp पे share कर दो, तो आपको 200 रुपे मिल जाएंगे, 500 रुपे मिल जाएंगे, जो कि कि आप लोग करते हो, उसके अंदर सारी डीटेल आप खुदी फिल करते हो, आपका क्या नाम है, क्या address है, क्या number है, और वो data जो हैकरों के पास चले जाता है, वो fake ID proof बना के, कैसे भी convince कर देंगे, उस retailer को पैसा खिला के, कुछ भी करके, तो automatically आपकी पुराने SIM बंद हो जा चोड़ के, दूसरे operator में आपकी SIM जो है, वो portable हो जाएगी, port कर दी जाएगी, तो जो hacker है, वो आपको फसा लेगा, कैसे भी तरीके से, phishing करके, या mobile phone में 4G application डलवा डलवा के, तो automatically आपका data उनके पास चला जाएगा, और वो अलग-अलग तरीकों से, आपको hack कर लेंगे, सुवेस ये तो बाते होगी, आपकी SIM swap होगी कैसे, अब मैं आपको बताता हूँ, आपको बचना कैसे है, क्या-क्या चीजे follow करना है, ताकि आप उससे बच जाए, और हाँ, ये वीडियो जित्ता जादा हो सके, उत्ता शेयर करिए आपके सारे friends के साथ, family member के साथ, ताकि OTP मांगे तो ना दें, rate card की detail मांगे तो ना दें, या वो बोले कि आपके mobile से ये message भेजो, ये करो वो करो, तो ऐसे instruction कभी भी follow ना करें, क्योंकि bank वाले तो छूड़िये, भगवान भी आ जाएंगे, वो भी आपसे OTP तो नहीं मांगेंगे, दूसरा point, अगर आपको बार- existing operator है, जो पुरानी SIM है, उस पर वो लोग notification बेचते हैं, कि भी या ऐसा कुछ हो रहा है, अगर आपने ये नहीं किया है, तो उस पर call करो, उस पर message करो, तो वो notification, वो confirmation आपको नहीं आ पाएंगे, और आपके SIM बंद हो जाएगी, तो कभी भी आपको बहुत बार call आए, बहु तो कि मान लीजिए, अगर आपका phone hack हुआ, या फिर SIM swap होई, और किसी के पास गया, अगर उसने पैसा निकालना चाहा, तो आपको notification ही नहीं आएगा, वो कि आपकी SIM बंद है, तो mail के थुरू आपको सारी information मिलती रहेगी, तो आप updated रहोगे, आपका account जो है, वो hack हो चुका ह है, उसमें network आना बंद हो जाएगा, automatically ना किसी के call आएंगे, ना messages जाएंगे, ना आएंगे, अगर आपको ऐसा होता है, चार से चाह गंटे के लिए, आपको network नहीं आता है, तो भूजा कि confirm कर लो कि वो network आपके area में नहीं है, या फिर आपकी SIM जो है, वो swap हो गई, और मान आपके SIM swap हो गई, आपको confirmation मिल गया है, अब आपको करना यह है कि सबसे पहले तो आपके सारे bank account में, जहां जहां वो number रेजिस्टेड है, सबसे पहले call करें, उनके सारे call centers पे, उसकर उनको बोलिए कि आपके सारे account जो है, वो hold कर दें, ताकि आपके उस bank account से कोई पैसा निक ताकि उसकी SIM वापस बंद हो जाए, आपके स्टार्ट हो जाए, और थोड़े security measure कर लीजिए, तार यह पता लगा लीजिए, जिसने issue करवाई थी, उसने कौन सी location से कराई, क्या कराई, तो थोड़ा investigation भी करिए, मतलब अगर आपके SIM swap हो जाए, तो घबराईए, मत दिमाग क यूज करिए, अच्छे से सारी चीज़े follow करिए, ताकि जिसने भी करवाई, उसको आप पकड़ सको, और automatically आपको ज़्यादा loss ना हो, तो भाई आप घुमा फिरा किये बोलें, तो जो hacking है, आपके हर कदम पर की जा सकती है, मुबाईल अब से की जा सकती है, उसके बाद आपको फिशिंग मेल भीज़ देंगे, तो बहुत सारी चीज़ें आपको hack करने की, तो कि जो hacker है, वो आप लोग को फसाएंगे, और आप ही से hack करवाएंगे, मतलब ऐसा कोई टूल नहीं होता, email id डाल दो, mobile number डाल दो, सारी detail बहार, password बहार, आपको कहीना कहीं से फसाना प देख लिजे, ताकि आप educate हो जाओ, तो आपको समझ तो आए, कि चीज़े हो क्या रहे हैं market में, और आपको आपकी detail कैसे बचा के रखना है, क्योंकि जब तक हम secure नहीं रहेंगे, हम खुद को educate नहीं करेंगे, लोगों में सारी awareness नहीं फैलाएंगे, तब तक यह जो hacker हैं हम को hack करते रहेंगे, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज आप इसको like करिए, वीडियो अच्छा नहीं लगा तो dislike करिए, अगर अभी भी आपका कोई doubt है sim swapping से related, नीचे comment करिए, मैं उसका reply ज़रूर दूंगा, इसी तरह knowledgeable and trusted topic के लिए, sit talk को subscribe करना बिलकुल न भूले, so I hope you like this video, thank you